Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं जो वीडियो शेयर कर रही हूँ वो है Physical Fitness के बारे में कि कैसे आप घर बैठे फिजिकली फिट रह सकते हैं। हर रोज़ की तरह आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर जो आप सभी को वीडियो हेल्पफुल होती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी कोई न्यू टिप्स की वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगा। अपने को फिट रखने के लिए जो सबसे पहला तरीका है वो है टहलना। वज़न घटाने की एक्सरसाइज में सबसे आसान है टहलना। वज़न घटाने की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए टहलना सबसे अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। इसके लिए घर के आसपास के क्षेत्र में कुछ देर तक टहलना चाहिए। यहाँ तक कि घर की छत पर भी करीब 30 मिनट तक रोज़ तेज़ कदमों के साथ चला जा सकता है। ऐसा करने से शरीर की कैलोरी घटेगी और वज़न को नियंत्रित रखने में मदद मिलेगी। वज़न घटाने की प्रक्रिया में जो दूसरा तरीका है वो है दौड़ना। वज़न घटाने की एक्सरसाइज में दौड़ना भी एक बेहतरीन विकल्प साबित हो सकता है। दौड़ने की प्रक्रिया पूरे शरीर पर व्यापक प्रभाव डालती है और तेज़ी से कैलोरी को कम कर वज़न घटाने में मदद कर सकती है। अगर जो आप वज़न घटाना चाहते हैं तो जो तीसरा तरीका है वो है साइकिल चलाना। वज़न घटाने के लिए व्यायाम में साइकिल चलाने की प्रक्रिया को भी बेहतर विकल्प माना जाता है। साइकिल चलाना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें इस बात का तनिक भी एहसास नहीं होता है कि वज़न घटाने के उद्देश्य से कोई परिश्रम भरा काम किया जा रहा है। यही कारण है कि इसे मध्यम शरीर गतिविधियों में गिना जाता है। बताया जाता है कि 30 मिनट साइकिल चलाकर 145 कैलोरी घटाया जा सकता है। इस कारण यह कहा जाता है कि नियमित रूप से साइकिल चलाकर वज़न को नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। वज़न कम करने में जो चौथा तरीका है वो है तैरना। वज़न कम करने के लिए तैरने से बेहतर और कुछ नहीं हो सकता है। तैर तैरना अपने आप में एक तीव्र आवेग वाला माध्यम है जिसका असर सिर से लेकर पैर तक सभी हिस्सों पे पड़ता है और 30 मिनट की तैराकी करीब 255 कैलोरी तक घटाने में मदद करती है। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि तैराकी के माध्यम से बढ़ते वजन को न केवल नियंत्रित किया जा सकता है बल्कि कुछ हद तक कम भी किया जा सकता है। इस कारण यह माना जाता है कि मोटापा कम करने के लिए एक्सरसाइज में तैराकी को शामिल करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है।
वज़न कम करने में जो पांचवा तरीका है वह है प्लैक। प्लैक एक ऐसी क्रिया है जिसमें शरीर को लगभग पुश अप्स की स्थिति में कुछ मिनट के लिए रोकने की कोशिश की जाती है। इस प्रक्रिया प्रक्रिया का नियमित अभ्यास शरीर की सभी मांसपेशियों को मजबूत करने के साथ साथ कैलोरी को भी कम करने में मददगार साबित होती है, जिससे वज़न घटाने में मदद मिल सकती है। वज़न घटाने में प्लैक का अभ्यास फायदेमंद परिणाम दे सकता है। इस कारण यह कहा जाता है कि वज़न घटाने के लिए व्यायाम में प्लैक का अभ्यास लाभकारी सिद्ध होता है। वज़न कम करने का जो छठा तरीका है वह है जंपिंग जैक्स। मोटापा कम करने के लिए एक्सरसाइज में जंपिंग जैक्स को शामिल किया जा सकता है। ऐसे में जंपिंग जैक्स जो कि एक तीव्र आवेग वाली एक्सरसाइज है और हृदय स्वास्थ्य के लिए लाभकारी मानी जाती है, वज़न कम करने में सहायक मानी जाती है। वज़न कम करने का जो सातवां तरीका है रस्सी कूदना। वज़न के लिए व्यायाम के तौर पे रस्सी कूदने की प्रक्रिया को भी अपनाया जा सकता है। रस्सी कूदना एक ऐसी तीव्र आवेग वाला व्यायाम है जिसे एरोबिक्स में शामिल किया जा सकता है। इस माध्यम को 30 मिनट करके करीब 240 कैलोरी को घटाया जा सकता है। कैलोरी को घटाकर वज़न कम किया जा सकता है। इस कारण माना जा सकता है कि वज़न घटाने में रस्सी कूदना एक बेहतर विकल्प साबित होता है।